अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे ड्रेस के अंदर हम टक्स किस तरह से डालेंगे। कि हमारे ड्रेस की फ़िटिंग तो बहुत ही अच्छी होती है, लेकिन फिर भी हमारे ड्रेस का लुक जो है वो हमारे ड्रेस में जो हम टक्स डालते हैं उससे बहुत ही निखर कर आता है और हमारा जो फिगर है वो बहुत ही बेहतरीन दिखता है अगर हम ड्रेस के अंदर टक्स डालेंगे तो। तो ये देखिए, ये हमारा अस्तर का ड्रेस है, ये पूरा ड्रेस सिलना हो चुका है। तो ये जो हमारी फ़िटिंग की सिलाई है, जहाँ से कट है वहाँ से हम फ़िटिंग की सिलाई से हम साढ़े चार इंच अंदर में एक मार्किंग लगाएंगे। दूसरी साइड से भी उस तरह से ही कर लेंगे। फ़िटिंग से सिलाई से साढ़े चार इंच पर हम एक मार्क लगा लिए। और जो हमारे कट होते हैं, जो हमारे चौक होते हैं ड्रेस के, वहाँ से ऊपर की तरफ, ये देखिए, ये हमारे ड्रेस के जो चौक है, यहाँ से हमको ऊपर टक्स लेना है। हमारे जो टक्स है वो हमारे चौक के कट के नीचे नहीं आने चाहिए, ये ध्यान रहे। ये देखिए, तो इस तरह से हम जहाँ पर हमारे कट हैं वहाँ से ऊपर की तरफ, ये जो हमारे कट हैं यहाँ से हम ऊपर की तरफ मार्किंग लगा लेंगे। ये देखिए, ये कट है और यहाँ से ऊपर की तरफ, तो इस कट के मार्किंग को हम सीधा निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ से हम, ये हमारे दोनों चौक है, तो यहाँ से ऊपर की तरफ यहाँ पर हमने नौ इंच की मार्किंग लगा ली है। ये देखिए, इस टॉप की जो लेंथ है वो कट की, इसकी जो लेंथ है वो कम है, इसलिए हम इसका टक्स जो है वो नौ इंच पे लगा रहे हैं। तो ये नौ इंच पे हमने दोनों साइड जहाँ से कट है वहाँ से ऊपर की तरफ हमने नौ इंच मार्क लगा लिए। और ये देखिए, टक्स लगाते हुए स्टार्टिंग हमको हल्की सी लेना है और बीच में हम आधा इंच लेते हुए हम टक्स की सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हम टॉप के अंदर टक्स लगाएंगे। इसको हम नीचे से चौक की तरफ से एक हाथ अंदर से डालेंगे, क्योंकि अस्तर का ड्रेस रहेगा तो हमको बहुत ही ध्यान से अंदर का जो हमारा मेन फैब्रिक है वो भी टक्स के अंदर आना चाहिए, इसलिए हमको बहुत ही ध्यान से उसको पकड़ना है। और सीधा कपड़ा पकड़ते हुए टक्स ऊपर की तरफ से हल्की सी सिलाई लगाते हुए अंदर जहाँ पर सेंटर है वहाँ पर आधा इंच आएगा और फिर नीचे हल्का हल्का कम होते होते जाएगा। इस तरह से हमारे टक्स की सिलाई लगेगी। इसी तरह हम दूसरी तरफ से भी टक्स निकाल लेंगे। ये देखिए, ऊपर से हम गले की तरफ से अंदर की बाजू हाथ डाल लेंगे और टक्स को पकड़ लेंगे। सीधा हम उसको खींच कर देखेंगे कि ये सीधा है या तिरछा हो रहा है। इसके अंदर तो कोई गुंजाइश नहीं कि ये तिरछा हो, क्योंकि हमने इसमें मार्किंग लगाई है।
तो इस हिसाब से हम स्टार्टिंग में हल्का टक्स लेते हुए सेंटर में आधा इंच तक हम लेंगे और फिर हल्का करते हुए उस टक्स को, सिलाई को पूरा करेंगे। तो ये देखिए, ये हो गई हमारी टक्स की सिलाई कंप्लीट। इस तरह से ये हो गए हमारे दोनों टक्स। अब इसके अंदर मैं आपको एक टिप दे देती हूँ कि जब हम कपड़े को इंटरलॉक नहीं करते, ओवरलॉक जो होती है इंटरलॉक वो हम नहीं करते, तो हमारे कपड़े के धागे ना निकले, इसलिए ये देखिए इस तरह से मैं हमेशा कपड़े के अंदर छोटे-छोटे कट लगाती हूँ। ज़्यादा बड़े नहीं लगाना है, छोटे-छोटे कट लगाना है, ताकि इससे जो कपड़े का धागा निकलता है वो धागा निकलना रुक जाता है इस तरह से। तो कपड़े को फिर इंटरलॉक की ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए इस तरह से छोटे-छोटे कपड़े के अंदर दोनों बाजू में हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे इस तरह से, तो फिर इंटरलॉक की ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हमारे ड्रेस की जो फिनिशिंग है वो भी बहुत अच्छे से निकल कर आती है। ये देखिए इसका मैं आपको लुक बताती हूँ। इस कपड़े को मैं सीधा कर लेती हूँ इस टॉप को और आपको इसका लुक बताती हूँ। ये देखिए, और ये फैक्ट है, जब हम ड्रेस के अंदर टक्स लगाते हैं तो हमारी ड्रेस की जो फिटिंग है, चाहे हम लूज़ फिटिंग का ड्रेस क्यों ना पहने, लेकिन हमारा जो फिगर है वो बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए, ये इस ड्रेस का लुक, और पहनने के बाद इसकी फिटिंग बहुत ही बेहतरीन निकल कर आती है। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अगर कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।